हेलो दोस्तों, आज हम बात करते हैं Swami Vivekanand के कुछ विचार के बारे में। ज्ञान धन से उत्तम है क्योंकि धन की तुम्हें रक्षा करनी पड़ती है, मगर ज्ञान तुम्हारी रक्षा करता है। Swami Vivekanand. इंसान को छह चीज़ें बर्बाद कर देती है: नींद, गुस्सा, डर, थकान, आलस और काम टालने की आदत। Swami Vivekanand के विचार। मन की शक्तियाँ सूर्य की किरणों के समान होती हैं, जब वे एकाग्र होती हैं तो प्रकाशित होती हैं। Swami Vivekanand. जब तक जीवन है सीखते रहो क्योंकि अनुभव ही सबसे श्रेष्ठ शिक्षक है। Swami Vivekanand. जैसा तुम सोचोगे वैसा ही बन जाओगे, खुद को निर्बल मानोगे तो निर्बल और सबल मानोगे तो सबल बन जाओगे। Swami Vivekanand. एक बार किसी ने Swami Vivekanand जी से पूछा कि सब कुछ खोने से ज़्यादा बुरा क्या है? Swami Vivekanand ने जवाब दिया कि उम्मीद को खो देना ही जिसे भरोसे हम सब कुछ वापस पा सकते हैं।